नमस्कार किसान भाइयों, मैं पलक शर्मा VASUNDHARA KRSIHI YANTRA से आज आप सभी के सामने एक नई वीडियो के साथ में जुड़ी हुई हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारी कंपनी कई वर्षों से कई मशीनें बनाती आ रही है। जैसा कि आप सभी जानते हैं 120 प्रकार की मशीनें हमारी कंपनी मैन्युफैक्चर करती है, ठीक है। तो उसी प्रकार से हम लोग आपके सामने एक नई मशीन की जानकारी देने के लिए उपस्थित हुए हुए हैं, जो कि हम लोग दो से तीन वर्षों से ये मशीन बना रहे हैं। जैसा कि आपने देखा भी होगा हमारी कई वीडियो में हाइड्रोलिक रीपर मशीन के बारे में, ठीक है। तो उसी के बारे में हम अधिक जानकारी के लिए इस वीडियो के माध्यम से जुड़े हुए हैं। जैसा कि कई कंपनियाँ अलग-अलग टाइप्स के रीपर बनाती है, तो आपने देखा होगा हम लोग भी ये मशीन बना रहे हैं जो कि हाइड्रोलिक रीपर मशीन है, जो कि छोटी हाइट की फसल होती है। जैसे कि बात करें छोटी हाइट की फसल की, धान, गेहूँ, चना, सोयाबीन, मूंग, उड़द, धनिया, सरसों, जो कि छोटी हाइट की फसल होती है। इनकी बात करें तो 18 इंच से लेकर 4 फीट तक की फसल जो होती है उसको काटने के लिए स्पेशली हम लोगों ने ये मशीन बनाई हुई है। जैसा कि कई मशीनों में आपने देखा होगा हम लोग कन्वेयर बेल्ट लगाते हैं, ठीक है, लेकिन वो कन्वेयर बेल्ट को हटाकर हम लोगों ने यहाँ पर चेन लगाई हुई है, जिसको हम चेन ड्राइव बोल सकते हैं, जो कि छोटी हाइट को फसल, छोटी हाइट की फसल को कटिंग करके प्रॉपर तरीके से साइड में रखते जाता है। उसके बाद में बात करें तो काफ़ी जो मशीनें होती है उसमें छोटे टाइप के स्टार्स लगाए जाते हैं, लेकिन हम लोगों ने इसमें जो स्टार्स कवर्स लगाए हुए हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग होते हैं और काफ़ी बढ़िया काम करते हैं। इसमें जो स्टार्स लगे हुए हैं नायलॉन के स्टार्स होते हैं, जिससे इसकी लाइफ बढ़ जाती है और काफ़ी बढ़िया वर्क करता है। इसमें आप यहाँ पर देख रहे होंगे ये जो नट बोल्ट लगा हुआ है ये चेन को ढीला और टाइट करने के लिए लगाया हुआ है। उसके बाद में यहाँ पे ये आइडलर आप देख रहे होंगे, तो जो ये चेन है इसको सपोर्ट करने के लिए आइडलर यहाँ पे लगाए हुए हैं। इस मशीन के अंदर जो भी पार्ट्स लगे हुए हैं आप उसके एक एक पार्ट्स को खोल सकते हैं, आप आसानी से इसको फिटिंग कर सकते हैं, ज़्यादा मेहनत किए बिना इसको आप आसानी से फिटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर इसमें देख रहे होंगे आप तो ये पूरा कंट्रोल वॉल्व है, ठीक है। इसमें दो लीवर लगाए हुए हैं, ठीक है। इसका जो उपयोग है, हम इसका काम बताएं तो इसका जो काम होता है रीपर को ऊपर नीचे करने के लिए होता है। उसके बाद में इसकी बात करें तो जो मशीन है उसको चलाने के लिए होता है और बंद करने के लिए होता है। इसमें जो तीन पाइप देख रहे होंगे आप, ये तीन जो पाइप लगे हुए हैं, ये ये वाला जो पाइप आप देख रहे होंगे ये जो हाइड्रोलिक जैक है, इसको अप एंड डाउन करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। उसके बाद में ये दो पाइप की बात करें तो ये हाइड्रोलिक मोटर में लगी हुई हैं, जो कि जो ट्रैक्टर का ऑयल सप्लायर होता है, एक से ऑयल को ऑयल आता है इसमें और दूसरे से वापस जाता है ऑयल।
इसमें जो हमारी हाइड्रोलिक मोटर लगी हुई है, जेक लगी हुई है, ये पाइप लगे हुए हैं, ये कंट्रोल बल्ब लगे हुए हैं, ये चारों चीज़ की छः महीने की वारंटी रहती है। ये चारों चीज़ें अगर आपकी कुछ भी ख़राब हुई हैं, रिप्लेस की बात करें तो रिप्लेस की बात ये होती है कि आपको जो भी पार्ट्स जो आपका ख़राब हुआ है वो आपको हमें वापस देना पड़ेगा, उसके रिप्लेस में हम आपको दूसरा पार्ट्स भिजवा देंगे। तो मशीन जो है उसकी ऑयल सप्लायर की बात करें तो जो ट्रैक्टर का ऑयल सप्लायर है वो प्रॉपर तरीके से ख़राब नहीं होना चाहिए, प्रॉपर तरीके से उसको बदलते रहना चाहिए, तो मशीन बहुत अच्छी तरीके से चलेगी। उसके बाद में बात करें फसल की, तो जो फसल का घनत्व होता है वो बहुत ज़्यादा होगा तो मशीन बहुत प्रॉपर तरीके से वर्क करेगी। उसके बाद में जो फसल की हाइट है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ तक जो पार्ट्स यहाँ पे देख रहे हैं आप, यहाँ तक फसल की जो हाइट है यहाँ तक आपकी आनी चाहिए, तो प्रॉपर तरीके से बहुत अच्छे तरीके से फसल को कटिंग करेगा। यहाँ पे हम मशीन के मॉडल्स की बात करें तो सात फीट का जो कि बिग ट्रैक्टर के लिए हम लोग देते हैं। उसके बाद में मिनी ट्रैक्टर के लिए बात करें तो पाँच फीट का रीपर हम लोग सजेस्ट करते हैं। उसके बाद में छः फीट का जो बीच वाला रीपर होता है उसको आप छोटे ट्रैक्टर या बड़े ट्रैक्टर दोनों पे लगा सकते हैं आपकी सुविधा के अनुसार। तो किसान भाइयों, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको इस मशीन के बारे में सारी जानकारी दे दी है। अगर मेरे थ्रू आपको कोई भी जानकारी इसकी नहीं मिली हुई है तो आप हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और आगे इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।